असना अलिकों, उमीद करते हैं आप सब खेर ये से होगे, तो मैं आज आपके साथ फूट कस्टड एसे पी शेयर करने जा रही है, उसके लिए मैंने एक लिटर दूद लिया है, दूद हमारा गल्म हो रहा है, और जो भी फ्लेवर आपको पसंदो उस फ्लेवर का कस्टड बुज़र रहा है, वो बहुत बुरा लग रहा है हमें उसके लिए, क्योंकि इस माहिर रमजान के जो नूर होती है, जो सहरी, इफ्टारी होती है, वो बहुत याद आएगी, और इफ्टारी के जो लंभा होता है, जब हमरा रूपा खुलने का तो टाइम होता है, उस सफी को एडवांस में रमजान मुपा रख, तो चलिया भी हमारा दूद करनी हो रहा है तो उस वक्ते में एक भोल बना लेती हूँ, दूद हमारा गर्म हो गया है, और मैंने बर्तन चेंज कर लिया है, यह थीक बॉट्टम वाला बर्तन लिया है, ताकि हमारा जो कस्टडे मैं इसमें शकर एड़ कर रही हूँ, शकर आपने टेस्ट के साफ से लिएगा, मुझे जाधा मीठा पसल नहीं है, अब हम इसमें वैनिला एसेंस दालेगे, इससे फ्लेवर और बढ़ जाता है, बहुत अच्छा लगता है वैनिला का फ्लेवर, फो स्पॉन लिया है, क्यों यह हमारा दूद एक लिटर है, अब हम इसमें थोड़ा-धोड़ा डूट एड़ करेंगे और इसका पेस्ट बनाएगे, यह देखे हमारा दूद दर्म हो गया से उपाला गया था, और यह हमारा कस्टड यह भी गुल गया, अब हम इसे धीरे-धीरे अड़ करेंगे, फोरा फ्रूट दालने के बाद और दो घंटे रखती हूं तो ऑर अच्छा लगीगा और हमें तो यह रिंपितारी में खाना है तो तब तक और अच्छा चील हो जाएगा तो यह मैंने एपल लिया है, एक कटोरी ग्रेट्स लिये है, जो भी चाहे है, जो भी फूर्ट्स चाहे है आपके पास है, वो दाल सकते है, एकसेप्ट वाटरमेलन, वाटरमेलन ने दालना है, क्योंकि उससे जो पानी रिलीस होगा, चाह हमारा कस्टड खराब हो जाएगा, दो आफ़ने डेटी डालेगे, जो बादमें में पास बादमें लिए यह दो इडिक्स फाइनले, तो यह ऑचनले कर देना तक है, आप इसके उपर मैंगो और मॉग्स में जाल दिया, आप कैसे लगी कमें बाक्स में जब बता देना, अच्छी लगे तो लाइक करदेने, च अगली वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई